Guys welcome to the video. ये है home pull workout session without using any weights, जिसमें हम ट्रेन करने वाले हैं अपने बैक और अपने बाइसेप्स को घर पे रहते हुए बिना किसी weights के इस्तेमाल के। हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं बढ़िया से वार्म अप सेशन से, जिससे हम रेडी करेंगे अपनी अपर बॉडी को ट्रेन होने के लिए। Let's start with the warm up first. Okay guys, तो वार्म अप में जो सबसे पहली exercise is undoubtedly jumping jack, जिससे हम पूरा का पूरा कार्डियोवास्कुलर सिस्टम को ले आएंगे एक्शन पे, ब्लड फ्लो को बढ़िया कर देंगे हेड टू टोज, ताकि हमारी बॉडी को बहुत अच्छे से पता लग जाए कि एक बढ़िया वर्कआउट हमारा वेट कर रहा है। इसके नेक्स्ट वार्म अप में जो हम एक्सरसाइज लगा रहे हैं वो है हैंड रेजेस। हैंड रेजेस एक बहुत ही बढ़िया वार्म अप एक्सरसाइज है जिससे आप अपने शोल्डर्स को ट्रेन करते हैं। Shoulder is one of the most injury prone region in your body, so shoulder का ट्रेन होना बहुत ज़रूरी है। इस एक्सरसाइज को करते हैं आप मेरे पेल्विक रीजन को देखिए जो कि पॉइंटेड है बाहर, जो मेरे हिप्स है थोड़े से बाहर की डायरेक्शन में पॉइंटेड है, because यही इसका करेक्ट पोस्चर है। आपको अपने एंगेज रखना है कोर को इस एक्सरसाइज को करते टाइम। अगेन आप देख सकते हैं मेरे जो पेल्विक रीजन है वॉल पे मैंने टच किया हुआ है आपको शो करने के लिए कि ये जो एक्सरसाइज है इसमें आप अपनी पेल्विक रीजन को टच करेंगे और आपके जो हाथ हैं वो जाएंगे ईयर्स के पीछे तक। सो जो नेक्स्ट एक्सरसाइज हमारे वार्म अप सेशन में होने वाली है वो होने वाली है फॉरवर्ड बेंड, जिसमें हम ट्रेन करने वाले हैं अपनी स्पाइन को। हैमस्ट्रिंग सोर होने की वजह से मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे नहीं बेंट हो पा रहा हूँ because मैंने कल ही लेग सेशन किया था और सिर्फ हैमस्ट्रिंग्स को ही ट्रेन किया था। आप कोशिश करें इससे और नीचे जाएं। The idea is to train your spine, क्योंकि हम एक्सरसाइज करने वाले हैं बैक की, जिसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपकी स्पाइन जो है वो वार्मड अप हो अच्छे से। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो वार्म अप में अगेन लगा रहे हैं वो है शोल्डर की। जैसा कि मैं गाइस, मेरे लिए शोल्डर एक बहुत ही ज़्यादा इंजरी प्रोन रहा है हमेशा, तो मेरी हमेशा कोशिश रहती है कोई सा भी वर्कआउट हो शोल्डर्स बहुत अच्छे से ट्रेन होने चाहिए, बाकी कुछ ट्रेन होना हो शोल्डर्स बहुत अच्छे से वार्म अप होने ही होने चाहिए। And I would suggest you to do the same. दोनों हाथों से मूव करेंगे शोल्डर कप्स को। यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ Resistance Band का। अगर आपके पास Resistance Band नहीं है तो आप नॉर्मल किसी भी तरीके से अपने शोल्डर्स को मूव करने की ज़रूर कोशिश कीजिए। नेक्स्ट हम अपनी फाइनल बैक मसल को यहाँ पर वार्म अप करेंगे। ये मैं कर रहा हूँ कैट पोज। कैट पोज अगर आपको नहीं पता है, योगा का एक one of the most popular pose है because इसमें ट्रेन होते हैं आपके स्कैपुलर एंड आपकी बैक। यहाँ पे आप जब फ्रंट फेस करेंगे तो कोशिश कीजिए टिल्ट फॉरवर्ड होने का। और गाइस, तो जो लास्ट हमारा वार्म अप होने वाला है बैक के लिए वो है भुजंगासन। बहुत ही फेमस पोज है, बैक की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, मोबिलिटी के लिए बहुत ही अच्छा ये एक पोज है। इसकी जो हम यहाँ पे वेरिएशन यूज़ कर रहे हैं वो है त्रियक भुजंगासन, जिसमें हम दोनों साइड्स के टोस को देखने की कोशिश करते हैं। राइट, सो इस लास्ट पोजीशन के साथ हमारा जो वार्म अप सेशन है वो कंप्लीट होता है, जिसमें अपने अपर बॉडी को पूरी तरीके से वार्म अप किया है। Now without wasting a minute, let's get into the target training muscles and we will start first with the back workout.
और guys, so first exercise back के लिए हम लगा रहे हैं वो है पुशअप्स। ये जो पुशअप्स मैं अभी लगा रहा हूँ इसमें जो मेरी हैंड्स की पोजीशन है ये चेस्ट से थोड़ा सा नीचे है। जब आप इस मूवमेंट के साथ पुशअप्स लगाते हैं तो वो आपको चेस्ट को बाद में ट्रेन करती है, पहला इफेक्ट डालती है आपकी बैक पे। इस एक्सरसाइज को चैलेंजिंग बनाने के लिए मैंने ऊपर बैकपैक डाल दिया है जिसमें लगभग नौ से साढ़े नौ के जी के राशन की घर के सामान रखे हुए हैं ताकि मेरी एक्सरसाइज थोड़ी सी नेक्स्ट लेवल हो पाए, पंप बेटर आ पाए। इस तरीके के अगर आप पुशअप्स लगाते हैं तो I am sure आपको बहुत ही अच्छा वर्कआउट मिलने वाला है अपनी लोअर बैक पे। Second exercise is your rowing. Rowing सबने डंबल्स के साथ ज़रूर जिम में लगाई होगी। यहाँ पे हमारे पास डंबल्स बिल्कुल नहीं है, हम Bina Weights का ये वर्कआउट कर रहे हैं। तो मैंने सेम अपना बैकपैक यूज़ किया है और उसमें नौ से साढ़े नौ के जी के लगभग weights हैं, उसी का यूज़ करके मैं रोइंग कर रहा हूँ। और यहाँ पे आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, because हमारे पास weights नहीं है, सो आपको यूज़ करना एक बहुत ही ज़बरदस्त हथियार जो कि है माइंड मसल कनेक्शन। आप किसी भी मूवमेंट को करते टाइम एक अच्छा कॉन्ट्रैक्शन फील करेंगे ताकि आपके माइंड को ये लगे कि आप एक बहुत ही ज़बरदस्त वर्कआउट कर रहे हैं, ना कि आप पाँच से दस के जी का वेट यूज़ कर रहे हैं। ओके, सो जो नेक्स्ट एक्सरसाइज यहाँ पर होने वाली है वो है लैट पुल डाउन का ही एक वेरिएशन, जिसके लिए मैंने उठा लिया एक टॉवल। टॉवल को दोनों साइड स्ट्रेच करते हुए पीछे लाके मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन का सिग्नल अपने माइंड को देते हुए ये एक्सरसाइज मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। और आप क्लियरली देख सकते हैं कि जब ये टॉवल नीचे आता है तो लैट्स को कितना अच्छा कॉन्ट्रैक्शन मिल रहा है। जैसे कि मैंने पहले ही बोला, अगर आप अपने माइंड को कॉन्ट्रैक्शन फील करवाते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितना ज़्यादा वेट उठा रहे हैं। स्पेसिफिकली घर पे रहते हुए हमें मिनिमम रिसोर्सेज का यूज़ करते हुए एक्सरसाइज करनी है और इसके लिए लैट पुल डाउन का ऑल्टरनेटिव इससे बढ़िया और कुछ हो ही नहीं सकता है।
ऑलराइट, सो बैक पे जो नेक्स्ट हम एक्सरसाइज लगाएंगे it is using the resistance band.
Resistance band एक बहुत अच्छी एक्सेसरीज है। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आप four to seven hundred rupees spend कर सकते हैं तो आप ज़रूर से एक Resistance Band खरीद के रख लीजिए। शोल्डर में बहुत ही अच्छा पंप देता है स्पेसिफिकली Resistance Band और आपके बाइसेप्स में भी। ये जो मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ ये अगेन रोइंग का ही एक वेरिएशन है जिसको मैं सिंगल हैंड यूज़ कर रहा हूँ और मेरी जो ग्रिप है अगर आप देखेंगे वो है पाम फेसिंग अपवर्ड डायरेक्शन। इससे होता यह है कि जब आप इस मूवमेंट को करते हैं और रोटेट करते हुए अपने हाथ को पीछे लाते हैं तो आपकी ट्रेन होती है लोअर बैक। यस, यहाँ पे जो हम टारगेट कर रहे हैं अपनी मसल को वो कर रहे हैं लोअर बैक को, because हम अपने पुशअप्स में ऑलरेडी अपने अपर बैक के रीजन को बहुत अच्छे से ट्रेन कर चुके होते हैं। इस एक्सरसाइज को दोनों हाथों से लगाने के बाद मैं दोनों साइमल्टेनियसली दोनों हाथों का यूज़ करते हुए इस एक्सरसाइज को करूंगा और आप बहुत ही क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे को लोअर बैक में एक बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रैक्शन मिल रहा है। Contraction is the key To let your mind know how good और bad is your workout. So इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। अगर हो पाए तो एक Resistance Band तो खरीद ही लीजिए, आपको बहुत काम आने वाला है आगे तक। लॉकडाउन की बात नहीं है, आगे कभी भी अगर आप घर पे हो और आप किसी वजह से जिम नहीं जा सकते तो बहुत हेल्प करेगा। फिर भी अगर आपके पास Resistance Band नहीं है, उस एक्सरसाइज को स्किप करके आप पुशअप्स की ये वाली वेरिएशन लगा सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग एक्सरसाइज है और आपको देख के ही पता लग रहा होगा किस टाइप से जो मेरी बैक है वो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। एज अ बोनस यहाँ पे आपके साथ में ट्राइसेप्स भी बहुत अच्छे से ट्रेन होते हैं और आप किसी भी एक्सरसाइज की टारगेट मसल ग्रुप देख सकते हैं जब वो एक्सरसाइज की जाती है। यहाँ आपको आपको देखकर बहुत अच्छे से पता लग रहा होगा कि ना ही मेरी लोअर बैक बल्कि मेरी ट्राइसेप्स भी यहाँ पे ठीक ठाक ट्रेन हो रही है। इसके साथ ही हमारा बैक का वर्कआउट ख़त्म होता है और हम स्टार्ट करते हैं अपनी बाइसेप्स के साथ। ओके गाइस, डोले बनाने के लिए सबसे पहले जो एक्सरसाइज मैं कर रहा हूँ यहाँ पे बहुत ही सिंपल है। बैक पैक है मेरे पास, उससे मैं लगा रहा हूँ अपने कर्ल्स। डंबल नहीं है, जितना weights हो सकता है, जितने घर में पैक्ड आइटम्स पड़े हुए हैं, राइस है, आटा है, दाल है, शुगर है, बुक्स हैं, जो हो सकता है अपने बैकपैक में बंद करिए। जितनी स्ट्रेंथ है उससे आप इजीली बहुत सारी घर में एक्सरसाइज कर चुक सकते हैं। मेरे मोस्टली जो एक्सरसाइज, मेरे जो मोस्टली वर्कआउट्स हो रहे हैं वो इस बैकपैक से ही हो रहे हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्लीन फॉर्म के साथ यहाँ पे मैं कर्ल्स कर रहा हूँ। बाइसेप एक छोटा मसल ग्रुप है, you don't have to use much weights to train this muscle. Next exercise move करते हैं और ये है reverse curls. Again same backpack, same weight. और ये एक्सरसाइज एक्चुअली इतनी चैलेंजिंग होती है कि अगर आप इसमें 10 केजी वेट डाल देंगे तो भी आपको ये वेट काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। इस एक्सरसाइज को करने के बाद आपकी फोर आर्म्स बहुत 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 thank you आपको बोलने वाली है, because आप क्लियरली देख सकते हैं कि मेरी फॉर्म फोर आर्म्स में कितना अच्छा कॉन्ट्रैक्शन आ रहा है। साथ ही आपकी जो बाइसेप्स की आउटर मसल है ब्रैकियालिस, उसको बहुत अच्छे से ये ट्रेन करने वाली है। इस एक्सरसाइज को करने के बाद मुझे लगता है आपका ऑलरेडी बाइसेप्स बहुत अच्छे से पंप आउट होने वाला है। बट इसके बाद हम एक एक्सरसाइज और लगाएँगे, सेम एक्सरसाइज जो कि है Resistance Band. Resistance Band आपको स्पेसिफिकली एक बहुत ही अच्छा पंप प्रोवाइड कर देगा। समटाइम्स जो आपको पंप वेट से नहीं मिलता है वो आपको Resistance Band से मिलता है, जैसा कि मैंने आपको शोल्डर वर्कआउट के लिए बताया है। सिमिलरली मैं सेम एक्सरसाइज को Resistance Band की हेल्प से यूज़ कर रहा हूँ। Okay guys, so last exercise जो मैं कर रहा हूँ बाइसेप्स के लिए वो है अपने Resistance Band का यूज़ करते हुए कर्ल्स ही लगा रहा हूँ, बट यहाँ पे रेंज ऑफ मोशन बढ़ने की वजह से मैं अपने हाथ को शोल्डर्स तक ले जा पा रहा हूँ, जिसकी वजह से मुझे एक बेटर पंप मिलता है। मेरे जो बाइसेप मसल्स हैं वो थोड़े और ट्रेन हो पाते हैं। एक क्विक एडवाइस है, अगर आपके पास बाइसेप्स की एक्सरसाइज लगाने के लिए weights कम पड़ रहे हैं, आप घर की बाल्टी यूज़ करो, उसमें 10 लीटर पानी भर दो, बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रेन कर पाओगे। कोशिश कीजिएगा।
आपकी जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट बहुत अच्छे से हो। वेट इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता, what matter is the contraction. Alright people, so with some stretching at the last, I am going to end this video. बहुत ही रॉ एंड बेसिक सा वीडियो रखा था जो कि किसी के भी घर पे रहते हुए ट्रेनिंग नीड को फुलफिल करने में हेल्प कर सके। I hope you would have find this video helpful. If you have any query please mention कीजिए कमेंट सेक्शन में and I will be very happy to answer your query. Guys, my name is Pankaj and I thank you so much for watching this video. Stay safe. Goodbye.